नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और अमेजिंग वीडियो में। मैं सचिन आज़ाद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Sachindailytech. दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप का यूज करके अपने फ़ोन में फोटो, वीडियो, किसी भी सॉन्ग को हाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना कुछ देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे ऐसी अमेजिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसके लिए हमें अपने फ़ोन में फाइल मैनेजर ऐप को ओपन करना है। दोस्तों फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद हमें किसी भी फ़ोटो, वीडियो, सॉन्ग को सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा मोर का, हमें इस पर क्लिक करना है। दोस्तों मोर का ऑप्शन करने के बाद आपको इसमें एक ऑप्शन दिख रहा है मेक प्राइवेट, हमें इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर मेक प्राइवेट कर देना है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि मेरा फ़ोटो यहाँ से हाइड हो गया है। तो दोस्तों मैं फाइल मैनेजर को नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो आप देख रहे होंगे कि मेरा ये ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर मैंने पासवर्ड अपना सेट कर रखा है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि मैंने ये फ़ोटो अभी हाइड किया था, वो आपके सामने आ गया है। तो दोस्तों आज हम इसी में बात करेंगे कि आप यहाँ पर अपना फ़ोटो कैसे हाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमें यहाँ से फाइल मैनेजर से बैक हो जाना है और अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप को ओपन करना है। दोस्तों सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद अब आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ रहे होंगे। तो हमें इसमें थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके एक ऑप्शन दिख रहा होगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, हमें इस पर क्लिक करना है। दोस्तों पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ रहे होंगे। तो इसमें हमें थर्ड नंबर पर एक ऑप्शन दिख रहा है प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड, हमें इस पर क्लिक करना है। दोस्तों प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इंटरफेस आ रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ से अपना प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है तो मैं यहाँ से उसे पुटअप करके अपना प्राइवेसी ओपन कर लेता हूँ। आप भी अपना क्रिएट कर लीजिए। दोस्तों प्राइवेसी प्रोटेक्शन डालने के बाद अब आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ रहे हैं। तो इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे। आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड, आपको इसको इनेबल कर देना है। और नंबर दो पर आपको दिख रहा होगा चेंज पासवर्ड। दोस्तों आप यहाँ से अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अब आपको तीसरे नंबर पर दिख रहा होगा शो पैटर्न। दोस्तों आपको इसे इनेबल कर देना है तो आपका पैटर्न शो करेगा जब आप डालेंगे। अगर आप इसे ऑफ कर देते हैं तो आपका पासवर्ड शो नहीं करेगा। तो आप यहाँ से कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं शो पैटर्न सेलेक्ट किया है। दोस्तों अब आपके सामने चौथे नंबर पर दिख रहा है ऐड एम आई अकाउंट। दोस्तों मेरा फ़ोन एम आई का है तो यहाँ पर एम आई अकाउंट आ रहा है। अगर आपका फ़ोन ओप्पो का है या सैमसंग का है तो यहाँ पर वो वाला अकाउंट शो करेगा। तो आप इसे इनेबल कर दीजिए, जिससे कि आप अपना पासवर्ड भूलते हैं तो यहाँ से आप उसे फॉरवर्ड कर सकते हैं। दोस्तों इतना सब करने के बाद अब आपके सामने ये चार ऑप्शन आ रहे होंगे, message, photo, files and notes. आप यहाँ पर अपना पासवर्ड प्रोटेक्शन लगा सकते हैं। तो दोस्तों हमें पहले फोटो पर क्लिक करना है और यहाँ से यूज पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अब हमें एल्बम पर क्लिक करना है। दोस्तों अगर आप इसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपका प्राइवेसी प्रोटेक्शन ऑन हो गया है। आप इसे यहाँ से ओपन करके यहाँ से अपनी फाइल्स को ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ से बैक हो जाना है। दोस्तों आज की वीडियो आप फाइल्स में अपना हाइड करना चाहेंगे कि अपने फाइल्स में किसी फोटो, वीडियो, सॉन्ग को कैसे हाइड कर सकते हैं। आप फोटो में लगाना चाहते हैं तो वहाँ से सिर्फ आप फोटो को ही हाइड कर पाएंगे, लेकिन अगर फाइल्स में लगाते हैं तो आप किसी ए पी के सॉन्ग, वीडियो और फोटो को हाइड कर सकते हैं। आज आप फाइल्स में लगाना सीखेंगे तो फाइल्स पर क्लिक करना है और यहाँ से यूज कर देना है।
दोस्तों यूज पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आपका फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों फाइल मैनेजर ओपन होने के बाद आप जिस भी फोटो, वीडियो या सॉन्ग को हाइड करना चाहते हैं तो आपको उस पर क्लिक करना और उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं इस फोटो को हाइड करना चाहता हूँ तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसे सेलेक्ट करने के बाद अब आपके नीचे चार ऑप्शन आ रहे होंगे, send, move, delete and more. तो हमें मोर पर क्लिक करना है और यहाँ से मेक प्राइवेट पर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ से मेक प्राइवेट फिर से क्लिक करना है तो आपका ये फ़ोटो हाइड हो जाएगा। अब आपको अपना हाइड फोटो निकालना है तो आपको नीचे प्रेस करना है और आपका प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड आ जाएगा। तो आपको इसे ओपन करके यहाँ से आपकी फाइल। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि मेरे ये फ़ोटो हाइड हो चुके हैं। अगर आप इसे अनहाइड करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ से रिमूव पर क्लिक कर देना है और आप यहाँ से इंटरनल स्टोर या एसडी कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से अपना इंटरनल स्टोर सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से कोई फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ से फाइल एक्सप्लोरर सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि मेरा यहाँ से ये रिमूव हो गया है और मेरा यहाँ पर आ गया फाइल एक्सप्लोरर। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल Sachindailytech को सब्सक्राइब करना ना भूलें।